हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing विद Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि जितनी भी वीडियोज अपलोड हों आप लोगों तक नोटिफिकेशन है जो वो सबसे पहले पहुंच जाए, क्योंकि आप लोगों का एक सब्सक्राइब जो है मुझे और मोटिवेट करता है ताकि सही स्टॉक के बारे में सही टाइम पे सही जानकारी आप लोगों तक मैं पहुंचा पाऊं। अब बात कर लेते हैं fineotex chemical की। उससे पहले अगर हम निफ्टी की बात करें तो निफ्टी के अंदर आज एक मार्केट में ओपनिंग के टाइम गिरावट रही, उसके बाद मार्केट ने रिकवरी की और उसके बाद जो है साइडवेज मार्केट आज के दिन में अपनी क्लोजिंग देते हुए नजर आ चुका है। अब बात अगर एफसीएल की करें तो केमिकल सेक्टर का शेयर है, चार सौ रुपए का स्टॉक आज दो सौ पचपन रुपए पर ट्रेड कर रहा है। पिछले लास्ट साल की अगर परफॉर्मेंस देखेंगे तो काफी पॉजिटिव रही थी, ऑलमोस्ट 200% के रिटर्न जो है ये स्टॉक इन्वेस्टर्स को बनाकर दे चुका था। एक स्मॉल कैप कंपनी है, एक रिस्की कंपनी कह सकते हैं आप इसको। स्मॉल कैप कंपनियां थोड़ी सी रिस्की जरूर होती हैं और काफी दिनों से आप लोगों को जो है केमिकल सेक्टर के जितने भी शेयर्स हैं उनमें एक अच्छा खासा पॉजिटिव मोमेंटम भी देखने को मिल रहा है। हालांकि कंपनी ने अभी जो है अपने क्वार्टर फोर के नतीजे जो है वो पेश नहीं किए हैं। आज की अगर बात करें तो तीन रुपये चालीस पैसे की बढ़त जरूर देखने को मिली। मार्केट हुई थी ओपनिंग के साथ गैप अप, एक रिट्रेसमेंट देखने को मिला और मार्केट में दोबारा से कम बैक करते हुए दो सौ पचपन रुपए पे जाके स्टॉक ने अपनी आज की क्लोजिंग दे दी है। पांच दिन के अंदर जो है एक परसेंट के आसपास तक की गिरावट आप लोगों को देखने को मिल रही है। एक महीने के अंदर तीन परसेंट के रिटर्न्स पॉजिटिव हैं और अगर छह महीने की मैं बात करूं तो ये देखिए छह महीने में स्टॉक में ऑलमोस्ट जो है तेईस परसेंट की करेक्शन हो चुकी है। इस लेवल से अच्छी खासी करेक्शन हुई, रिकवरी भी दिखाई, लेकिन 400 के आसपास से स्टॉक ने सीधा जो सपोर्ट लिया वो लिया दो सौ बीस रुपए पे जाके। अब अगर आप एक साल का डाटा देखें तो ये देखिए यहाँ पे जो लेवल था ये था 400 का और यहाँ से जो है मार्केट में सीधा करेक्शन आया दो सौ बीस रुपए का। अब इस लेवल पे जो है बहुत सारे इन्वेस्टर्स परेशान हुए। परेशान होने की वजह भी थी क्योंकि स्टॉक ऑलमोस्ट जो है 50% करेक्ट हुआ और करेक्ट इस वजह से हुआ कि ऑलमोस्ट जो है स्टॉक ने रिकवरी काफी अच्छी दिखाई थी और एक स्मॉल कैप कंपनी के अंदर जो है काफी हद तक जो है ऑपरेटर्स का काम या फिर प्रमोटर्स का हाथ होता है कि स्टॉक को मैनिपुलेट किया जाए और वही चीज हुई और उसके बाद से मार्केट सेंटिमेंट्स नेगेटिव रहे तो स्टॉक ने भी अपनी रिकवरी की बजाय गिरावट दिखाई। अगर आप बैंक निफ्टी निफ्टी के अंदर ट्रेडिंग करते हैं, ट्रेडिंग को सीखना चाहते हैं, ट्रेडिंग से डेली का दो से तीन हजार का प्रॉफिट करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मेरे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जिसपे डेली मैं एक से दो डेमो कॉल देता हूं और इस एक से दो डेमो कॉल से आप डेली का दो से तीन हजार का प्रॉफिट इजीली कर सकते हैं। साथ में आप स्टॉक मार्केट को और ट्रेडिंग को सीख भी सकते हैं क्योंकि लर्निंग जो है वो बहुत जरूरी है। परफॉर्मेंस अगर आपको चेक करनी है डेमो कॉल्स की तो आप ग्रुप को ज्वाइन करके आज की परफॉर्मेंस भी चेक कर सकते हैं कि कितने अच्छे टारगेट जो है आज की मेरी डेमो कॉल्स ने हिट किए हैं। बात अगर इस कंपनी के मैक्सिमम रिटर्न्स की करें तो देखिए 980 ऑलमोस्ट एक हजार परसेंट के रिटर्न जो है स्टॉक बना के दे चुका है और पहली बार ऐसा नहीं हुआ कि गिरावट हुई है। यहां से अगर देखेंगे तो यहां पे पहले भी गिरावट हुई है, छोटी-छोटी गिरावट जो है पहले भी हुई है और एक स्मॉल कैप कंपनी होने की वजह से थोड़ा सा रिस्क भी जो मैं कह सकता हूं कि इस स्टॉक के अंदर आपको देखने को मिल सकता है।
आज का अगर वॉल्यूम देखेंगे तो एक लाख उनतालीस हज़ार आठ सौ अस्सी शेयर्स के आसपास का वॉल्यूम जो है आज के दिन में देखने को मिला है। और अगर आप बात कर लें इसके टेक्निकल चार्ट की तो यहाँ पे देखिए इस लेवल पे एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है अभी, और ये रेजिस्टेंस जब तक ब्रेकआउट नहीं होगा, हो सकता है कि क्वार्टर फोर के नतीजों का इंतजार हो तब तक मार्केट कंसोलिडेट कर भी सकती है। और यहाँ से देखिए ये और ये, इन दोनों लेवल्स पे बार बार जो है दो बार ऑलमोस्ट स्टॉक ने सपोर्ट लिया और मार्केट में रिकवरी भी दिखाई। अभी क्वार्टर फोर के नतीजे कैसे आते हैं, अगर पॉजिटिव नंबर आए तो इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करके स्टॉक जो है 300 के आसपास जो है हमें दोबारा से जाता हुआ देखने को मिलेगा, लेकिन 400 के आसपास जाने में अभी स्टॉक को टाइम लगने वाला है। इस कंपनी का अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन देखेंगे तो 2824 करोड़ का है और 5000 करोड़ से अगर किसी कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन है तो वो एक स्मॉल कैप कंपनी होती है। इसकी जो सबसे अच्छी चीज़ें हैं वो है return on capital, return on equity, दो सबसे अच्छी चीज़ें हैं। और यहाँ से आप परफॉर्मेंस का अंदाजा भी लगा सकते हैं, बाकी परफॉर्मेंस भी देख लेते हैं कैसी कुछ रही है। लास्ट क्वार्टर में 29 करोड़ के आसपास का कंपनी ने ऑपरेटिंग प्रॉफिट जनरेट किया था। क्वार्टर फोर के नतीजों से पहले जो है शेयर होल्डिंग पैटर्न जरूर अपडेट हो चुका है। प्रमोटर ने स्टेक इंक्रीज किया क्वार्टर फोर के अंदर, एफआई का स्टेक यहाँ पे हल्का सा डिक्रीज हुआ, पब्लिक का स्टेक जो है यहाँ पे हमें थोड़ा सा डिक्रीज होता हुआ देखने को मिला और डीआई का स्टेक एज इट इज यानी कि म्यूचुअल फंड्स ने ना तो खरीदारी की है और ना ही सेलिंग की है क्वार्टर फोर के अंदर fineotex chemical में। अब बात कर लेते हैं kpit टेक्नोलॉजीज की। तो kpit टेक्नोलॉजी ने देखिए ऑलमोस्ट जो है दो परसेंट के आसपास की तेजी के साथ आठ सौ अट्ठानवे रुपए पे जाके स्टॉक ने आज की अपनी क्लोजिंग दी है। ऑलमोस्ट इस लेवल को अगर देखेंगे तो 900 के आसपास जो है स्टॉक ने अपनी पहले ही जो है हाई लगा दिया था, उसके बाद थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और क्लोजिंग जो है उसी रेंज में दोबारा से जाकर देखने को मिल चुकी है। पांच दिन के अंदर तीन परसेंट के आसपास की करेक्शन हो चुकी है। एक महीने के अंदर रिटर्न्स देखेंगे तो साढ़े सात परसेंट के आसपास तक के रिटर्न जो है ऑलरेडी kpit टेक्नोलॉजी बनाकर दे चुका है। बात अगर छह महीने के डाटा की करें तो छह महीने के अंदर तीस परसेंट के रिटर्न निकल कर आ रहे हैं और एक साल की अगर बात करें तो 85 परसेंट के रिटर्न जो है kpit टेक्नोलॉजी ऑलरेडी बनाकर दे चुका है। ये इस दौर में देखिए रिटर्न्स बना के दिए हैं जब रसिया और यूक्रेन का वॉर चल रहा था, तो काफी पॉजिटिव रिटर्न्स जो है kpit टेक्नोलॉजी जो है बीते एक साल के अंदर अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दे चुकी है। मैक्सिमम रिटर्न्स देखेंगे तो 726 परसेंट के रिटर्न जो है ऑलरेडी स्टॉक ने तीन साल के अंदर इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं, यानी कि हर साल अगर आप देखेंगे एवरेजली तो 250 परसेंट के आसपास तक के रिटर्न्स का जो है मामला निकल कर आ रहा है। हालांकि जबकि पिछले साल की परफॉर्मेंस रही है ऑलमोस्ट 100 परसेंट के आसपास की, तो आप समझ सकते हैं कि एक साल में ओवरऑल जो है फिर भी 250 परसेंट के रिटर्न जो है काफी अच्छे kpit टेक्नोलॉजीज ने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। आज का अगर वॉल्यूम देखें तो तेरह लाख पंद्रह हजार पाँच सौ ग्यारह शेयर्स के आसपास का वॉल्यूम जो है आज के दिन में देखने को मिला है। काफी अच्छा मैं कह सकता हूँ वॉल्यूम साढ़े तेरह लाख के आसपास का रहा है आज के दिन में। अब टेक्निकल चार्ट देखिए आप लोगों के सामने है कि इस लेवल को पहले टेक यहाँ पे दोबारा चेक किया, एक रेजिस्टेंस कह सकते हैं आप इसको, यहाँ पे एक जो है थोड़ा सा अब यहाँ पे एक सपोर्ट लेते रही है मार्केट, और जैसे यहाँ से ऊपर की तरफ जाएगा तो एक रिकवरी जो है ऑलमोस्ट वन थाउजेंड के आसपास तक के टारगेट्स जो है हमें kpit टेक्नोलॉजी में इजीली देखने को मिल सकते हैं।
क्वार्टर फोर के अगर नतीजे देखें तो काफ़ी पॉजिटिव नंबर्स देखने को मिले थे। एक सौ बयासी करोड़ का जो है कंपनी ने ऑपरेटिंग प्रॉफिट जनरेट किया था और 18 परसेंट ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन के साथ में। और अगर आप बात कर लें कि यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो देखिए प्रमोटर का स्टेक थोड़ा सा डिक्रीज हुआ क्वार्टर फोर के अंदर, एफआई का स्टेक इंक्रीज हुआ, डीआई का स्टेक डिक्रीज हुआ और पब्लिक का स्टेक भी डिक्रीज हुआ। तो सिर्फ से ज्यादा जो है एफआई ने माल उठाया है, भले ही वो पब्लिक ने बेचा हो, प्रमोटर ने बेचा हो या फिर म्यूचुअल फंड्स ने बेचा हो, तो सारा का सारा माल उठाया किसने, एफआई ने। तो एफआई जो है काफी बुलिश रहे हैं kpit टेक्नोलॉजीज को लेकर क्वार्टर फोर के अंदर। बात अगर bcg share की करें तो देखिए यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और दोबारा से अपर सर्किट लगा आज के दिन में। इस चाल में आप लोगों को नहीं फंसना, ये चीज़ मैं पहले भी बता चुका हूं कि सेबी की तरफ से अभी जांच कंप्लीट नहीं हुई है, क्योंकि क्वार्टर थ्री के जब नतीजे आए थे पिछली बार तो मैंने ये चीज़ आपको बता दी थी कि मेरे हिसाब से जो है कंपनी के नंबर फेक आए हैं और अभी क्वार्टर फोर के नतीजे नहीं आए हैं। अब आप सोचिए कि जब इतना बड़ा फ्रॉड हुआ है फिर भी स्टॉक में अपर सर्किट लग रहा तो उसकी मेन वजह है ऑपरेटर। ऑपरेटर क्या कर रहे हैं, रिटेल इन्वेस्टर्स को ट्रैप करने की कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर्स जो है ऑपरेटर्स की इस बाइंग की वजह से यहाँ पे अपना पैसा लगाएं और जब ये पैसा रिटेल इन्वेस्टर्स का लग जाए उसके बाद अपना माल बेचकर निकल लेंगे और स्टॉक में दोबारा से लोअर सर्किट लगने स्टार्ट हो जाएंगे। हालांकि क्वार्टर फोर की अर्निंग्स का भी इंतजार करिए, क्वार्टर फोर की अर्निंग जो है हालांकि कंपनी ने अभी तक पेश नहीं की है। बात अगर वीर कृपा ज्वेलर्स लिमिटेड की मैं करूं तो देखिए आज के दिन में ऑलमोस्ट साढ़े चार परसेंट की गिरावट देखने को मिली। अगर एक महीने की परफॉर्मेंस देखेंगे तो साढ़े अट्ठाईस परसेंट की गिरावट, छह महीने के अंदर चौबीस परसेंट की तेजी जरूर रही है। मैक्सिमम रिटर्न्स देखेंगे तो एक सौ बावन परसेंट का रिटर्न ऑलरेडी कंपनी बनाकर दे चुकी है। अब कंपनी की तरफ से काफी पॉजिटिव अपडेट देखने को मिल रहा है बोनस के रिगार्डिंग, यानी कि टू इज टू थ्री के रेशियो में जो है कंपनी ने बोनस अनाउंस कर दिया है। अगर आप भी इस कंपनी के एक, अ, शेयर होल्डर हैं तो आपको टू इज टू थ्री के रेशियो में यहाँ पे बोनस के शेयर्स मिलने वाले हैं। आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और अगर विजिट पहली बार की है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें।